ये risk management नाम की चीज क्या होती है? Risk management का मतलब होता है अगर आप किसी भी चीज के ऊपर रिस्क लेते हो तो आप कितना रिस्क ले सकते हो, और अगर आप वो रिस्क लेते हो और आपको नुकसान होता है तो आप झेल पाओगे या फिर नहीं झेल पाओगे। This is risk management. समझाने की कोशिश करता हूँ। एग्जाम्पल के लिए अभी के टाइम पे आप एक लाख रुपए महीना कमाते हो, अस्सी हज़ार रुपये महीना आपका घर का खर्चा है, आपकी शादी हो चुकी है, आपके घर पे बच्चे हैं और आपका बच्चे की शादी वादी करवानी है फ्यूचर के अंदर, और आपको कुछ सेविंग भी करनी है। तो आपका दिमाग में आता है बीस हज़ार रुपये डालते हैं हम क्रिप्टो में, क्रिप्टो में रातों रात होता है पैसा डबल, लगा दो। तो यहाँ पे आपके पास सिर्फ बीस हज़ार रुपये बच रहे थे, आपने पूरे पूरे बीस हज़ार रुपये डाल दिए। तो मैं आपसे खुद कॉमन सेंस पूछना चाहूँगा, क्या ये चीज़ अच्छी है या फिर नहीं है? क्या ये चीज़ रिस्की है या फिर नहीं है? अब कई लोग कहेंगे भाई बहुत रिस्की है, ये तो बहुत रिस्की है, तो ये बहुत सारी रिस्की है। अब कई लोग कहेंगे भाई थोड़ी सी रिस्की है, तो शायद रिस्की कम है आपके लिए। तो रिस्क ये जो होता है मैनेजमेंट, ये एक तो पहले आपकी खुद की रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटी को जोड़ता है, साथ में ये देखता है कि कुछ कॉमन सेंस वाले पैरामीटर्स। किसी के पास सिर्फ बीस हज़ार रुपये बच रहे हैं और पूरे बीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करना इस बेवकूफ़ी सभी के लिए, कितने भी रिस्क आप वाले बंदे हो, तो एटलीस्ट कुछ पैसा सेव करो। अब जैसे कि मान के चलते हैं आपको बीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करने हैं, अब बीस हज़ार रुपये में से अगर आप बहुत ज़्यादा रिस्की वाला गेम खेलते हो तो आप थर्टी परसेंट क्रिप्टो वगैरह ऐसी एसेट्स के अंदर अप्लाई कर सकते हो। सत्तर परसेंट में से आप फिफ्टी परसेंट इक्विटी मार्केट में डाल रहे हो, बीस परसेंट आप डाल रहे हो जो डेट इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जहां पे आपको पैसा सेफ रहता है रिलेटिवली। अब कोई रिस्की बंदा है जिसको हर बात पे डर लगता रहता है, डर लगता रहता है, वो डेट इंस्ट्रूमेंट को बढ़ा सकता है, इक्विटी को बढ़ा सकता है और क्रिप्टो को कम कर सकता है। तो बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे आपकी रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटी को कुछ कॉमन सेंस पैरामीटर्स के साथ में जोड़ के आपके रिस्क को मैनेज करा जा रहा है। आजकल बहुत सारे एआई सिस्टम्स आ गए हैं जो कि अपने आप डिटेक्ट करते हैं कि कितना रिस्की है कितना नहीं है। आजकल अगर आप किसी से उधार लेते हो एग्जाम्पल के लिए, तो जिनसे उधार ले रहे हो उनके पीछे भी तो risk management होना चाहिए ना। मैं आपको उधार दे रहा हूँ, ठीक है, based on your past data आप पैसा नहीं देते तो बहुत रिस्की है आपको पैसा देना। तो यहां पे भी risk management आ रहा है। तो risk management क्या आ रहा है कि इतना ज्यादा रिस्क प्लस कॉमन सेंस। अब ये इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू पे भी नहीं आ रहा खाली, ये आपकी पर्सनल लाइफ पे नहीं आ रहा, ये किसी भी लाइफ के फाइनेंशियल पैरामीटर के ऊपर आ सकता है। आजकल हम ऐप्स देख रहे हैं जो कि लोन दे रही है आपको इंस्टेंटली, दस हज़ार रुपये का लोन, पाँच लाख दस लाख रुपए का कोलेटरल फ्री लोन, ये कैसे दे रही है? ये आपको सब कुछ ट्रैक कर रही है कि आप कब खरीदते हो, कब पेमेंट करते हो, क्या करते हो, क्या नहीं करते, आपका सारा डेटा स्टोर कर रही है। उससे वो समझ पा रही है कि आपका क्या पैटर्न है, कितना खर्च करते हो, कितना सेव करते हो, कहाँ इन्वेस्ट करते हो, क्या करते हो, क्या नहीं करते। उसके हिसाब से आपको एक रिस्क रेटिंग दी जाती है, उसके हिसाब से आपको पैसा दिया जाता है। आप समझ में आ रही है गेम कैसे काम कर रही है मार्केट में? अब एआई बना दिया है, कोई बंदा नहीं बैठा वहां पे कि एआई एल्गोरिदम्स आपके बारे में समझ जा रही है और उसके हिसाब से डिसीजन बनाई जा रही है।